मैं satish Yadav students, मैं आज आपके लिए वीडियो लेकर आया हूं। नॉकआउट टूर्नामेंट के अंदर यदि टीमें ज़्यादा होती है और चार क्वार्टर बनाने पड़ते हैं, क्योंकि यदि कम टीमें होती है तो हम दो क्वार्टर अपर हाफ और लोअर हाफ में हमारा काम चल जाता है, अपर हाफ में और लोअर हाफ में हम टीम को डिवाइड कर देते हैं। लेकिन जब टीमें ज़्यादा होती है तो अपर हाफ के भी हम वन और टू क्वार्टर करते हैं और लोअर हाफ के हम फिर थ्री और फोर, तो चार क्वार्टर हो जाते हैं। तो ये मैं किस प्रकार से डिवाइड करता हूँ, तो इसका मैं पूरा वीडियो आपको आपके लिए लेकर आया हूँ। तो वीडियो में अंत तक बने रहें, तभी आपको समझ में आएगा। बहुत इजी तरीके से समझाऊंगा आपको, एक बार में दिमाग में बैठ जाएगा पूरा। यदि किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें जो नए हैं, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो नीचे बेल आइकॉन दिख रही है उसको ज़ोर से दबा दो, तोड़ दो, फेंक दो, जिससे कि सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। अब मैं आपको शुरू करता हूं कि हम किस प्रकार से यदि नॉकआउट टूर्नामेंट के अंदर number of team in each quarter, कितनी प्रत्येक क्वार्टर के अंदर कितनी टीमें होंगी, मैंने बता दिया। तो अब मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर हम क्या करते हैं कि जो भी टीम होती है, ठीक है, जो भी टीम होती है उसको हम डिवाइडेड बाय फोर से कर देते हैं। जो रिमाइंडर हमारे पास बचता है, यदि जीरो बचता है तो उसका अलग है, एक बचता है तो उसका अलग है, टू बचता है तो उसका अलग है, थ्री बचता है तो उसका अलग है। ठीक है, अब हम देखो इसको किस प्रकार से करते हैं। जैसे हम लेते हैं नंबर ऑफ टीम हमारे पास जैसे ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को डिवाइड करो कितने से, मैंने बताया है फोर से, तो ट्वेंटी एट टीम को डिवाइड करो फोर से, तो फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, कितनी टीमें आई सेवन, और रिमाइंडर हमारे पास क्या है जीरो। तो सभी टीमों के अंदर सेम टीमें हो जाएगी, सेवन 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 सेवन। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, यदि हमारे पास रिमाइंडर वन बचता है तो हम क्या करेंगे, यहां पर ट्वेंटी नाइन टीम है, ट्वेंटी नाइन टीम के अंदर डिवाइडेड बाय फोर से करेंगे तो फोर सेवन या ट्वेंटी एट, कितना रिमाइंडर रह गया हमारे पास वन। तो यदि वन रिमाइंडर हमारे पास एक शेष बचता है तो हम क्या करेंगे, टीम नंबर जो क्वार्टर नंबर वन है उसके अंदर एक टीम एक्स्ट्रा ऐड कर देंगे और बाकी टीमों के अंदर वही सभी के अंदर टीमें आ जाएगी।
क्लियर। अब अगला, ये तो था जीरो, हमारे पास रिमाइंडर जीरो है तो क्या होगा, ये रिमाइंडर वन आया तो क्या होगा। अब हम क्या करेंगे, रिमाइंडर यदि हमारे पास टू है तो हम क्या करेंगे, रिमाइंडर हमारे पास टू बचा, ठीक है, टू रिमाइंडर है तो हम क्या करेंगे, यदि टू रिमाइंडर है तो क्वार्टर नंबर वन के अंदर एक टीम एक्स्ट्रा दे देंगे और क्वार्टर नंबर थ्री के अंदर एक टीम एक्स्ट्रा दे देंगे, वन में और थ्री में, और बाकी में सब में वो की वो टीमें सेम रहेंगी। क्लियर हो गया? ये जीरो का हो गया, ये वन का हो गया, ये टू का हो गया। अब यदि हमारे पास रिमाइंडर थ्री बचता है तो हम क्या करेंगे, ठीक है, थर्टी वन में डिवाइडेड करो फोर से, हमारे पास रिमाइंडर रह गया थ्री, तीन शेष बचे हमारे पास। यदि तीन शेष बचते हैं तो हम जो फर्स्ट, सेकंड और थर्ड क्वार्टर है उनको एक एक टीम हम एक्स्ट्रा उनके अंदर दे देते हैं, और जो लास्ट है फोर्थ नंबर क्वार्टर है उसके अंदर सेम टीम रहेगी। तो स्टूडेंट्स, ये मैं आपके लिए वीडियो लेकर आया था। यदि फिर आगे थर्टी टू, थर्टी टू टीम है तो उसके अंदर फिर डिवाइड करो फोर से, तो फोर एट जा थर्टी टू, तो हमारे पास रिमाइंडर आ गया जीरो। तो सभी के अंदर कितनी टीमें आ गई सभी क्वार्टर में, एट एट, ठीक है। फिर जैसे हम थर्टी थ्री का बनाते हैं, थर्टी थ्री टीम है तो थर्टी थ्री के अंदर डिवाइड करो फोर से, फोर एट जा थर्टी टू, रिमाइंडर रह गया हमारे पास वन, ठीक है। तो वन है तो मैंने क्या कहा था, एक्स्ट्रा फर्स्ट क्वार्टर के अंदर एक टीम एक्स्ट्रा चली जाएगी, बाकी में सेम टीम रहेगी। इसी प्रकार हम आगे करते जाएंगे। तो जितने भी ये मैंने आपको बताया, यदि ज़्यादा टीमें होती है तो क्वार्टर के अंदर किस प्रकार से हम टीमों को डिवाइड करते हैं। मैंने बताया यदि जीरो हमारे पास शेष बचता है तो हम सभी टीमों में, सभी क्वार्टर में, चारों क्वार्टर में समान टीमें रहेगी। यदि एक शेष बचता है तो एक number quarter, first number quarter है, उसमें एक टीम हम एक्स्ट्रा कर देंगे। यदि हमारे पास दो शेष बचते हैं तो फर्स्ट क्वार्टर और थर्ड क्वार्टर में हम एक एक टीम एक्स्ट्रा कर देंगे, बाकी सेकंड और फोर्थ में वही रहेगी। यदि हमारे पास तीन शेष बचते हैं तो team number quarter number one two और थर्ड, तीनों क्वार्टर में हम एक एक टीम एक्स्ट्रा कर देते हैं और लास्ट जो फोर्थ क्वार्टर होता है उसमें वो सेम टीम रहेगी। फिर आगे वही जीरो रिमाइंडर है, जीरो से ऐसे तो सब में सेम टीम है। तो स्टूडेंट्स मैं आपके लिए ये ये वीडियो लेकर आया था। यदि आपको पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और अपने दोस्तों को पहुंचाना जिससे कि सभी को फ़ायदा मिल सके। और जो नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब करना। और किसी भी प्रकार की कोई आपको प्रॉब्लम हो तो नीचे कमेंट में आप बता सकते हैं, मैं आपको समस्या का तुरंत समाधान करूंगा। Thanks student.